22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के अंदर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और आपको बता दें कि उससे कुछ ही दूरी पर एक भव्य मस्जिद को बनाया जा रहा है। मेरे ठीक पीछे आप देख सकते हैं मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, और इसके जो डेवलपमेंट कमेटी के जो चेयरमैन है Haji Arfat Shaikh जी, वो हमारे साथ मौजूद है, बीजेपी के नेता भी है। सर, इस मस्जिद के बारे में बताइए, क्या कुछ विशेषताएं हैं और कैसी रहेगी ये पूरी मस्जिद?
देखिए, ये हमारे लिए बाइस फ़ख्र की बात है कि हिंदुस्तान में अयोध्या में धनीपुर में मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की बुनियाद रखी जा रही है। ये अपने आप में एक बड़ी बात है। हम फ़ख्र से कहते हैं कि ये मस्जिद इतना हमारा हक्कुल यकीन है कि ताजमहल से भी खूबसूरत मस्जिद बनाई जा रही है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होगी। और ये मस्जिद की खास बात है जिसका नाम मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, इसकी खास बात यह है कि दुआ और दवा का केंद्र बिंदु होगा। ये अपने आप में एक मस्जिद की खास बात है। खूबसूरती तो अपनी जगह है, खूबसूरत तो हर चीज़ होती है, पर खास क्या है, जो लोगों को फ़ायदा क्या पहुंचाएगी। एक नमाज से दुआएं होगी और वहाँ पे कैंसर हॉस्पिटल बनाया जा रहा है जो 500 बेड का हॉस्पिटल होगा। इसके बाद वहाँ से यूपी से कोई भी मुंबई में कैंसर का पेशेंट नहीं आएगा, जो जाएगा मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हॉस्पिटल में जाएगा और उसका मुफ्त में इलाज किया जाएगा। पांडे जी, शुक्ला जी, गुप्ता जी, अब्दुल रहीम, अब्दुल करीम, हिंदू मुसलमान कोई भी हो, उसका फ्री इमदादिया हॉस्पिटल में इलाज होगा। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। जब कभी भी कोई हिंदू और मुसलमान व्यक्ति अपने घर जब जाएगा, जिस नाके पे जाएगा, जिस नुक्कड़ पे जाएगा, जिस चौराहे पे जाएगा, जिस गांव में जाएगा, वो अभिमान से कहेगा कि मेरी माँ का इलाज मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हॉस्पिटल में फ्री ऑफ चार्ज में हुआ। यही मोहब्बतों का पैगाम उस मस्जिद से दिया जाएगा।
कितनी, अ, बड़ी ये मस्जिद रहेगी, कितने एरिया में ये पूरा, अ, ये इसका डेवलपमेंट किया जाएगा और ये राम मंदिर से कितनी दूरी पर, ये थोड़ा एक, अ, लोगों में काफ़ी उत्सुकता रहेगी।
देखिए, कैसा है कि ये मस्जिद जो है वहाँ से अयोध्या से राम मंदिर से 25 किलोमीटर की दूरी पे धनीपुर गांव है। उस गांव के अंदर ये म-, अ, सुप्रीम कोर्ट ने जो 5 एकड़ ज़मीन दी, एक्स्ट्रा हमने 6 एकड़ ज़मीन की पहल की और एक्स्ट्रा और ज़रूरत पड़ी तो और ज़मीनें हम उसमें लेंगे, क्योंकि सा-, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। सारी चीज़ें कि लोगों के लिए फ़ायदा पहुंचना चाहिए, जिसमें कैंसर हॉस्पिटल आ रहा है, लॉ कॉलेज आ रहा है, म-, वहाँ पे इंजीनियरिंग कॉलेज आ रहा है, डेंटल कॉलेज आ रहा है, वहाँ पे आर्किटेक्चर कॉलेज आ रहा है और एक इंटरनेशनल स्कूल आ रही है। तो ये अपने आप में एक बड़ी बात है। और ये प्रोजेक्ट वहाँ जब होगा कि लोगों के फ़ायदा कैसा पहुँचता है, दुआ तो होगी, नमाजें तो होगी, लेकिन उस इलाके के लिए, उस यूपी के लिए एक अपने आप में एक बड़ी बात है कि हमारा बच्चा वहाँ पे पढ़ रहा है, हमारा बच्चा वहाँ डॉक्टर बन रहा है, हमारा बच्चा वहाँ पे, आ, लॉयर बन रहा है, वहाँ पे हमारा ब-, ब-, बच्चा आर्किटेक्चर का कोर्स कर रहा है। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। अगर कभी दीन की बात करते हो, नबी ने कहा इकरा, पढ़ो लिखो आगे बढ़ो।
ये सारी चीज़ों को देखते हुए खासतौर पर मस्जिद के लिए ध्यान दिया गया है और ये बुनियाद के ऊपर ये मस्जिद का काम शुरुआत हो रहा है।
Taj Mahal की आपने बात की, Taj Mahal ऐसी चीज़ है जो कोई नहीं बना सकता। आप कह रहे हैं कि ये मस्जिद Taj Mahal से भी खूबसूरत होगी, कैसे ये चीज़?
देखिए, हम कहते हैं कि जब मैं सूफिज़्म को मानता हूँ, जब मैं एक ही चीज़ की बात आपके सामने रखूँगा कि आपने जब Taj Mahal को देखा, फना और बका की हम जब बातें करते हैं, सूफीज़्म में सिखाया जाता है कि फना और बका, जो दीन का जो बादशाह होता है वो बका होता है और दुनिया का बादशाह जो होता है फना होता है। आप Taj Mahal जब जाइए, Taj Mahal में एक मज़ार है, आपको मज़ार नज़र आएगी, उसके ऊपर चिड़िया कौवे लीदते हैं और बिल्कुल उसी के बाजू के अंदर सलीम चिश्तिया की दरगाह है, वहाँ लोग इतर पेश कर रहे, फूल पेश कर रहे, दुआएं मांग रहे, दरूद भेज रहे। ये अपने आप में ये फना और बका की बात है। तो ये जो नाम है, ये नाम जो है बका नाम है। ये मोहम्मद का जो नाम आया, इस नाम की बरकत से मोहब्बतें आएगी, बरकतें आएगी, नूर की बारिश होगी। ये खूबसूरत इमारत जो होगी ये अपने आप में अद्भुत होगी। इस इमारत की खास बात ये होगी कि पांच इस्लाम की बुनियाद है जिसके ऊपर ये मस्जिद हम बना रहे हैं। आपने चार मीनार की मस्जिद देखी होगी, दो मीनार की, लेकिन पहली मस्जिद Ayodhya में बनने जा रही जिसकी मीनारें पांच है। कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इस पांच बुनियाद के ऊपर ही मस्जिद के मीनारें होगी, तो जो इस्लाम का जो सदाएं बुलंद करेगी। ये अपने आप में एक बड़ी अद्भुत बात होगी। और ये मीनारें सदाएं दुआ देगी, उस मीनार को जो देखेगा और देखने वाला बीमार हो उसको शिफाए कुल्ली मिलेगी। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। अब इसके अंदर खूबसूरती के अंदर इस तरीके से बहुत सारी ऐसी चीज़ें लेके आइए। पानी का फुवारा इस तरीके से हम बनाए जा रहे हैं कि मगरिब जैसी होगी वैसी अजान पानी देना शुरू कर, अल्लाह अकबर होगा तो पानी उछल के अजान देना शुरू करेगा। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। यूपी के अंदर लाइट्स बहुत जल्दी जाती है, मतलब अंधेरा जल्दी होता है ठंडियों के दिनों में, बरसात के दिनों में, तो सूरज की रोशनी को देखते ऊपर अद्भुत तरीके से एक टेक्नोलॉजी हमने यूज़ की कि जैसी सूरज डूबेगा, मगरिब होगी, वैसी मस्जिद की लाइट ऑटोमेटिक शुरू होना शुरू होगी। जैसी फजर होगी तो मस्जिद की लाइट ऑटोमेटिक बंद होना चालू होगी। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। फिर हम वहाँ वेज किचन बना रहे हैं, जिसमें वेज किचन के ज़रिए के अंदर गंगा जमुना तहजीब की जब हम बात करते हैं तो आप दरगाहों में हिंदुओं को जाते हुए देखा, मस्जिद में कभी हिंदू नहीं जाता, लेकिन हिंदुस्तान की पहली मस्जिद होगी जिसमें एक हिंदू व्यक्ति भी जाके पेट भर के खाना खाएगा। ये अपने आप में एक बड़ी, और वेज किचन, और वो सोचेगा ये मस्जिद का, ये हमारा किचन है, और वहाँ पे पेट भर के वो खाना खाएगा। ये अपने आप में एक बड़ी बात होगी। तीन से पाँच हज़ार लोग यहाँ पे रोज़ ता क़यामत तक के वहाँ पे खाना खाएंगे। ये हमारे सुन्नी वक्फ बोर्ड के चेयरमैन ज़फ़र फारूकी साहब की सोच थी कि एक वेज किचन आए और ये सारी चीज़ लेके आए। तो उन्होंने राब्ता मसाजिद ने सारी चीज़ की पूरी पहल की कोशिश की, हर एक शरई नुक्ते नज़र को देखते हुए कि हर हिंदुस्तान के सारे आलिम दीन से हम पूछ रहे हैं, एक छोटी छोटी चीज़ें हम उनसे बात कर रहे हैं कि और एक्स्ट्रा क्या होना चाहिए जिसमें कोई कमी नहीं हो। ये तो एक पहली झलक आपके सामने हम दिखा रहे, ये रॉ है। इसके बाद जो और इसकी जब पिक्चर आएगी तो लोग इस खूबसूरती को देखेंगे और दुआओं से नवाजेंगे।
लेकिन तैयारियां ज़बरदस्त चल रही है और ये ईंट हम यहाँ पर देख सकते हैं, इस ईंट के बारे में ज़रा बताइए।
मैं आपको ये बताऊंगा, ये ईंट की अगर जब बात करेंगे तो ये ईंट जब देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, इस मस्जिद का नाम लिखा गया है। और इस ऊपर जब कुरान की आयत लिखी हुई है, दूसरे तरफ सारे खुल, चारों खुलफाओं का नाम लिखा हुआ है, ये सारी चीज़ें इमाम हसन, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला का नाम लिखा हुआ है। तो ये सारी चीज़ों को बारीक नज़र देखते हैं। और नीचे जो कोई भी व्यक्ति जो ईंट देगा, जिनके दुनिया से मरहूम चले गए, तो वो उनके, उनका नाम आएगा, जो भी नाम होगा, और उसके आगे लिखा मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को ये ईंट हमने वक्फ कर दी, या यानी ये ईंट वो उनके तरफ से देगा। और इसका हमने कमिटमेंट ये किया ता कयामत तक के उस मस्जिद में ये ईंट लगेगी, जिसके लिए हमने जहाँ अल्लाह लिखा हुआ है उसके बाजू में हमने एक पित्तल का एक, अ, हमारे आर्किटेक्ट उसके अंदर एक चीप बनाएंगे जिसमें नंबरिंग होगा। 200 साल, 300 साल, 400 साल के बाद अगर कभी खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, कभी लीकेज का प्रॉब्लम हो गया या ऐसा कोई बात आ गई, तो उस म-, उसको जब तोड़ा जाएगा, मैं तो नहीं होऊंगा लेकिन मेरी नस्ल में से कोई ना कोई हाजी अराफात उस वक्त पे होगा, तो वो ज़रूर उस किताब को देखेगा और देख के उस वॉल को देखेगा और उसके ज़रिए उस ईंट की तुरंत मालूमात होगी, उस वो नंबर जब निकालेगा और उसी नंबर के ज़रिए वापस वो ईंट उसी नाम की बनेगी और उस वो ईंट वहाँ लगेगी, ताकि हमने हमारा कमिटमेंट की जो किया वो पूरा किया। इस तरीके से वो ईंट, हर एक की ईंट पूरे हिंदुस्तान से, पूरी दुनिया भर से लोग ये ईंट के अंदर हिस्सा लेंगे और ये ईंट वहाँ पे लगाई जाएगी।
एक जो हम खबरों में पढ़ रहे हैं कि कुरान वहाँ पर बहुत एक भव्य कुरान रखी जाएगी, शायद ऐसा कभी किसी ने पूरे दुनिया में देखा नहीं होगा, वैसी कुरान भी वहाँ पे रखी जाएगी, उसके बारे में बताइए।
देखिए कैसा है कि आज एक अद्भुत कुरान बनाया जा रहा है जिसकी लंबाई 21 फीट है और 18-18 फीट पे वो कुरान खुलेगा। ये अपने आप में एक बड़ी बात है। और वो केसरी रंग का बनाया जा रहा है, यही अपने आप में एक विशिष्ट बात होगी। और उस कुरान को अयोध्या में मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला में रखा जाएगा।
Haji Arfat Shaikh जी, इसमें ही एक सवाल आएगा कि सोशल मीडिया पे भी पूछा जाएगा कि इतनी अद्भुत कुरान अगर जो बन रही है तो केसरी रंग ही क्यों, क्या इसमें भी बीजेपी अपना टच देना चाहती है?
देखिए कैसा है, हिंदुओं को लगता है केसरी रंग हमारा है, भगवा रंग हमारा है, मुसलमान को लगता है कि हरा रंग हमारा है। लेकिन अगर सूफीज़म के तरीके से हम देखेंगे, हम गरीब नवाज़ को मानने वाले लोग हैं। गरीब नवाज़ के दुशाले का कलर, जिसको हम चिश्तिया कलर कहते हैं, कि गरीब नवाज़ जब दुशाला पहनते थे उनका लिबास था वो चिश्तिया था, यानी केसरी यानी भगवा था। हम जो गरीब नवाज़ को मानता है वो रंग को प्यार करेगा ही करेगा। हमने एक रंग को एक दूसरे में बांटा है, लेकिन ये जब दो रंग एक जगह पे मिलते हैं तो उसकी शान, उसकी रौनक, उसकी मोहब्बत बढ़ जाती है। हमको जब तुम मोहब्बत से देखोगे तो मोहब्बतें मिलेगी, नफ़रत से देखोगे तो नफ़रत मिलेगी। तो उस रंग को मोहब्बत से हम देखना चाहेंगे और इस दुनिया में वो रंग मोहब्बतें लाएगा। और यही गरीब नवाज़ की सीख है। हम आपके चैनल के माध्यम से कहता हूं, हम बाबर को नहीं मानते। बाबर एक राजा था, बाबर इस देश पे तीर तलवार भाला लेके आया था, बाबर इस देश को लूटने आया था। हम बाबर को नहीं मानते, हम गरीब नवाज को मानने वाले लोग हैं, हम नबी को मानने वाले लोग हैं। इसीलिए हमने ये नाम मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा। यही गरीब नवाज सिखाते, यही मोहम्मद पैगंबर सिखाते। और इस देश के अंदर जब नबी कहते हैं कि तुम जितना तुम्हारे देश धर्म से प्यार करते हो उतना तुम्हारे देश से प्यार करो, देश के हिब्बुल वतनी हो। तो एज अ इंडियन मुझे लगता है कि मैं मेरे देश से उतना प्यार, जितना मेरे धर्म से प्यार करता हूँ उतना मैं मेरे देश से भी प्यार करता हूँ।